mutual fund में investment कर रहे हैं, काफी समय से investment है, direct plan में switch करें कि नहीं commission बचाने के लिए अगर करना चाहते हैं, तो क्या हैं शर्ते हैं, किस तरीके से आपको switch करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, detail में इस वीडियो में cover करूँगा सो वीडियो में अंत तक बने रहें, और वीडियो को like करना और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी न भूले, हाई, I am विपलम अजुमदार, I am founder of Plan Your World Training Academy, Private Limited, हम आपको बनाते हैं आपका financial advisor, मेरी यूट्यूब वीडियो से आपको मिलते हैं tips, और अगर आपको अपना financial advisor वाकभी में only, with the maturity that they get at the time of retirement, या बच्चों की पढ़ाई के लिए जो पैसे चाहिए, वो आपको अच्छे पैसे चाहिए, जिससे अच्छा college मिल सके, ना कि हम सिर्फ और सिर्फ return देख करके एक investment कर दें, so इस वीडियो में आके बढ़ते हैं, mutual fund में investment कर रहे हैं, काफी समय से पैसा है, ह 90% लोगों के लिए ये सोच में एक गलती है, अगर आप middle class को belong करते हैं, तो आपका अच्छे advisor नहीं है, ये बात एकदम तैह हो जाती है, अपने आप में, विकास अच्छे advisor को भी अच्छे customer चाहिए, जहां से उनको करोड़ो रुपए का investment मिले, जहां पे उनको at least लाखो रुपए की brokerage मिले हर साल किसी भी फॉर्म में, किन बातों का ध्यान रखना है, अगर आपको अपना पैसा manage कराना है, अगर आप अपना mutual fund को manage करते हैं और आप direct plan में हैं, तो अगर आपका investment mutual fund में है और आप direct plan में जाना चाहते हैं, तो क्या हैं शर्ते, ultimately direct plan में जाने के लि invest कर दिया है, कि थोड़ा सा return मिल जाए, या फिर उस maturity से जो भी redemption पर आप पैसा लेंगे, आज से 5 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद, जो भी पैसा आएगा, उस से आपके घर की कुछ जिम्मेदारियां पूरी होने वाली है, जैसे आपका retirement, या घर का loan आप चुकाना चाहत है, कोई मकसद है आपका, अगर आपका मकसद है इसके पीछे, इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, तो अगर आप अपनी life में interested है, आप अपनी बहतरी में financial success में interested है, तो direct mutual fund में जाए या नहीं, ये पहला एक decision है, अभी क्या हो रहा है, आपके पास में एक agent है, कौन बैंक की चीज़े करवाएं, लेकिन क्या उसको वाकई पता है कि 20 साल के लिए SIP क्यों, क्योंकि fund manager क्या 20 साल तक रुकेगा इसके अंदर में, fund manager की performance बिल्कुल सही रहेगी 20 सालों तक, क्योंकि उस company के साथ आपके agent ने तै कर लिया कि उसको brokerage इतनी लंबी चाहिए, आ आपका पैसे का क्या होगा पता नहीं है, अब सबाल क्या है, आपका मकसद क्या था? आपका मकसद था अपने पैसे पे ज़दा return मिले, अपने पैसे पे आपको पैसा बढ़के मिले, जब आपको जरूरत हो तो उस वक्त वाकई बच्चे के school, college के लिए जाधा पैसा मिले, retirement के लिए जादा पैसा हो अब यहाँ पर हो गया भेग दो अब्जेक्टिव का आपकी चाहत है आपकी जिम्मेदारियां पूरी हों अगले की चाहत है कि आप से जादा से जादा कमिशन मिले अब मुद्द यह आता है कि अगर डायरेट में जाना है तो पहला decision क्या है first decision is कि yes मैं अपना पैसा अपने आप manage करूंगा आपके मन में आएगा विपला तुम तो कहते ही अपना पैसा manage करो नहीं मुद्दा ये नहीं है मुद्दा ये है कि अगर आपका पैसा है आपने 10,000 रुपए की SIP की अब 10,000 की SIP 25 लैक्स की हो गई इस 25 लैक्स का क्या करना है अगर एक फंड से दूसरे फंड में जाते हैं टैक्स क्या लगेगा एक फंड से दूसरे फंड में जाते हैं क्या तरीका होगा इसका तो क्या ये इतना सीधा है कि मैंने सीधा उठाया और स्विच कर दिया सीधा उठाया बैंक में ले लिया नहीं आज आपको एक सर्विस मिल रही है कल को अगर ये पैसा एक करोड हो जाता है तो वाकई एक बड़ा पैसा और आपको मैनेज करना है दो बाते बहुत सिंपल है क्या आपके एजेंट को मैनेज करना आता है नहीं आता अब दूसरी लड़ाई जब नहीं आता उसको तो कौन मैनेज करें आपकी चीज़ें तभी अच्छी होंगे जब आप ये डिसीज़न पैसा क्या स्विच करने का है नहीं ये डिसीजन है कि आप अपना पैसा खुद मैनेज करेंगे क्यू Lebanese करें चाहिएं है क्योंकि अगर आपको ट्रांजेक्शन चाहिए था आपको चाहिए था कि मैं ट्रांजेक्ट कर लू सिर्फ खरीदना है ट्रांजेक्शन कर दिया मैंने रुपए दिये यूनिट्स मिल गए तो फिर आप जो कर रहे हों वही करते रहो लेकिन अग आपके एजन्ट ने आपको कभी एडवाइज नहीं किया कि एक लाख रुपए का टैक्स फ्री गेन मिलता है आप बुक कर लो दस हजार का हर साल नुकसान कराया अब मुद्दा ये आता है कि अगर ये सब चीज़े करनी है तो फिर आपका डिसीजन इंपॉर्टन्ट है तो प transaction का मॉडल आपके पास में है आप चाहे offline खरीदे चाहे online खरीदे लेकिन अगर आप पैसा manage करते हो तो वाकई आप उसकी maturity भी बढ़ाएंगे तो direct में और क्या शर्ते है में मुद्दा आपका अगर है कि direct में आपको इसलिए जाना है कि commission बचाना है तो याद रखें आपने एक लाग रुपे invest किया एक लाग पे मान लेते हैं 1% की brokerage गई तो आपका 99,000 important है या 1% अब मैं आपसे बोलूँगा अगर आप खुद इसको करते हैं इस 1% की value हो जाती है लगभग 30 से 40 लाख रुपे पूरे जीवन काल में अगले 20-30 साल में ये value है अगर पूरे जीवन काल की बात करो तो ये और बड़ी रकम हो जाती है मुद्दा ये अगर ये आपकी family के लिए important है तो फिर आपको खुद सीखना है अगर आपके लिए ये important नहीं है और आप अपने काम में व्यस्त हैं पूरी तरीके से आपको लगता है ठीक है एक इनसान है जो चीजों को देख पा रहा है then you go to advisor in any case आपके जो भी आपका agent है उससे आपका काम नहीं चलने वाला so advisor लेना पड़ेगा आपको now second point इस पैसे को अगर आप अपने portfolio में add करना चाहें तो फिर direct में जाना है तो direct के नियमों को जानना पड़ेगा क्या है और नियम कुछ सवालों के जवाब कुछ सवालों के जवाब आपको देने पड़ेंगे पहला point tax आप जब immediately इसको switch करेंगे तो एक आएगा आपके सामने tax का मुद्दा सो मान लेता हूँ कि ये पैसा आपका equity funds का है तो 12 महिने से plus की units है उसी को switch कर सकते हैं जिनमें आपके पास में exit load ना हो exit load अगर नहीं है तो ही इसको आप switch कर सकते हैं दूसरी बात एक लाख रुपए तक का अगर gain है तो वही आपका tax free होगा तो ये तो होगी simple सी बात अगर एक लाख से ज़्यादा का gain होगा तो उसके उपर आपको 10% का tax देना पड़ेगा एक financial air में 1 lakh रुपीज का gain आपको मिलने वाला है जो दूसरे सवाल आपके सामने आते हैं वो कौन कौन से आते हैं फिर मैं आता हूं कि इसको कैसे switch करेंगे किस तरीके से कहां पे account open करेंगे इसके उपर भी आऊंगा point is very simple कि जब आप इसको switch कर रहे हैं तो आप fund कौन सा ले रहे हैं क्या मैं same fund में जाओ या मैं दूसरा fund ले लूँ आपके पास में multiple questions आ जाते हैं तो fund कौन सा होगा मेरा दूसरा question है कितने amount की आप इसके अंदर investment करेंगे क्या same amount का investment होगा क्योंकि जिस advisor ने भी आपके ये पैसे लगवाए हैं क्या उसने आपकी profiling की क्या उसने check किया क्या आपने check किया कि आपके बच्चे के education के लिए कितना पैसा लगेगा बच्चे के education के लिए मुझे आज अगर 10 लाग चाहिए तो definitely अगले 10 साल में this is going to be 26 लाग college की फीज बढ़ रही है तो मेरी SIP उल्टे करम में मुझे calculate करना पड़ेगा तो जो target है उसके according SIP होगी ना तो आज एक कितना पैसा मेरे पास में है और भविष्य में कितना चाहिए मैं अपनी सेविंग से कितना दे पाऊंगा यह आपको calculate करना ही पड़ेगा आपके agent ने नहीं किया है तो यह बहुत गलत बात है अगर आपको amount नहीं पता तो you need to know this ठिक goal based होगा third point आपके पास आ जाता है कि आपको कितना risk आपकी situation में लेना चाहिए अगर आपका goal बहुत लंबे समय का है छोटे समय का है आपकी saving आपके career के हिजाब से अगर अनिश्चित्ता दिखती है कि अगले तीन साल में मुझे पैसे की requirement होगी मेरा बच्चा मान लीजिए 14 साल का है या मेरा बच्चा 6 साल का है तो बहुत situation में फरक आ गया अब इसके according अगर चले तो मैं risk कितना ले सकता हूँ मैं जतना risk लूँगा उसके हिसाब से मुझे fund चुनना है दूसरी बात मैं regular basis पे मुझे review करने की ज़रूरत है अब आप इस difference को समझे मैंने क्यों कहा था कि switch करना simple नहीं है क्योंकि जब मैं switch कर रहा हूँ तो पहले जो मेरे पास agent था वो agent भी इस बात को नहीं देख रहा था वो भी review नहीं करता अब review में क्या क्या चीज़े है दो साल के बाद आपकी situation क्या है क्या मैं risk ले सकता हूँ क्या मुझे risk लेने की ज़रूरत है या मेरा goal achieve हो चुका है तो आज का risk दो साल बाद का risk ये आपको regular basis पे check करते रहना पड़ेगा देन आपका total exposure fund में कितना हो गया तो fund में total exposure आपका कितना है अब आपको अगर risk लेने की ज़रूरत है तो एक बात हो गए return से related एक बात हो गए मैं कितने amount पे आज की date में exposed हूँ सो दो साल बाद अगर मैं इसको check कर रहा हूँ तो मेरा exposure कितना है क्या मेरा exposure मुझे मान लिजे अगर दो साल के बाद या चार साल के बाद मुझे जरूरत है मान लेता हूँ 10 लाक रुपय की और मेरा already 8 लाक रुपया लगा हुआ है तो मेरी situation बहुत risk है सो मुझे अपनी situation को analyze regular basis पे करते रहना है ये सब बहुत tough नहीं होता बट इसके rules हमको जरूर पता होने चाहिए क्योंकि जब हम इसको बात कर रहे हैं अलग-अलग tips के तौर पे तो ये सारे आपस में एक साथ जुड़ते नहीं है सारे dots अलग-अलग रह जाते क्योंकि ये financial planning का एक बहुत बड़ा question है जो कि आपका agent भी नहीं कर रहा but आप अगर switch करते हैं पैसे को और market उपर रहती है तो market अगर उपर है तो क्या करना है वो भी आपको analyze करना पड़ेगा क्योंकि अगर आज से 5 साल के बाद बहुत बड़ा fund आपके पास है मान लेता हूं this is one crore who is going to handhold you क्योंकि ultimately आपको उस वक्त जरूरत पड़ेगी एक बात यहाँ पर बहुत important है जो आपको ध्यान रखने की जरूरत है पहला point क्या है आपके सामने जो आपका agent है वो भी इसमें आपको help नहीं करते क्यों नहीं करते देखिए जब तक पैसा आपका लगा रहेगा उनको उसके उपर brokerage मिलती रहती है इस वज़े से वो कभी नहीं चाहते कि आप इस fund से बाहर जाएं आपका कोई target थोड़ी है तो आपको तो अपने goals पूरे करने आपको हमेशा market के हिसाब से चीजों को देखना पड़ेगा यह आपके एक मजबूरी हो और इसके फायदे बहुत सारे हैं फायदे क्या है फायदा यह है कि भाई मान लीजे कोई व्यक्ती 100 रुपए इन्वेस्ट कर रहा है और कोई व्यक्ती 1 लाख रुपए इन्वेस्ट कर रहा है दोनों का return क्या सेम है यह return सेम है लेकिन क्या दोनों को जो पैसे return में मिले बाद में क्या सेम है सो वाले को मान लेते हैं एक हजार रुपए मिले दस गुना हो करके एक लाख वाले को दस लाख मिला ये बहुत बड़ा डिफरेंस है आपका जो अमाउंट है वो आपको heavily invest करने की जरूरत होती है अगर वाकई आपको अपनी चीज़े पूरी करनी है आपका जो risk है वो काफी बढ़ चुका होता है investment के अंदर इसलिए mutual fund को काफी detail में आपको पढ़ने की जरूरत पढ़ती है दिन आपके लिए important part क्या आता है क्या investment style same है fund manager की investment style भी तो अलग-अलग है अगर उसमें कोई change हो गया तो क्या मुझे वो जानना है yes जानना है क्या ये data online available है everything is not available online ये बात एकदम clear रखिएगा इस industry में आज भी बहुत सारी चीज़े offline available है ये इसके बहुत सारी limitations है अब इतनी सारी चीज़े अगर आपके सामने limitations के तोर पे हैं सिर्फ खरीदना बेचना switch करना तो बहुत आसान काम है ये वैसा ही है कि एक journey शुरू आप ने कर दी बट उसके बाद क्या so इसके लिए proper education बहुत important है and financial education के बिना ये चीज़ नहीं हो सकती ये बात एकदम ध्यान में रखें मैं एक छोटा सा example आपको देता हूँ कि अगर आपके 15 साल हो गए है investment करते हुए and if you feel कि आपके पास wealth कम है तो ये 15 सालों का नुकसान आप ले चुके हो आप आने वाले समय में mutual fund से कितना पैसा बनाओगे so ये point उठता है कि आप total में कितना amount आप लगाओगे अपनी profiling करने के बाद आप से मेरी appeal है कि अपनी profiling जरूर करें क्योंकि आपके पैसे अलग-अलग काफी जगों पे invested है so मान लेता हूँ ये PF में है ये FD में है ये आपका insurance में पैसा लगा हुआ है और ये आपका mutual fund में है अगर ये situation आपकी है तो in total आप negative return बना रहे है मतलब क्या है 7% से नीचे और आपकी अगर बच्चे की education की बात करो तो महंगाई 10% लग रही है आपकी बात करो तो 7% और ये mixture अगर आपका है तो definitely आप 7% से नीचे ही return बना रहे है उपर तो नहीं बना रहे है तो wealth आपकी तब बन पाएगी जब आप heavily invest करेंगे direct में switch करना खाली option नहीं है heavily invest भी करना पड़ेगा अब बात आती है कि invest करने के लिए आप ये switch करने के लिए direct में क्या क्या करोगे आप पहला point आपके सामने आ जाता है कि आप aggregator जो है उनके हाँ पे account open करते हैं क्या मुझे free app लेने की जरूवत है बिल्कुल नहीं free app से आप जाते हैं कहीं ना कहीं से ये वसूल लेंगे पैसा ये बात बिल्कुल तहा है क्यों कैसे सैकडो करोड टीवी एड पे जलते हैं कि आप free में आप direct mutual fund खरीद लीजे जब आप free में खरीदते हैं तो उसके बाद उनको कोई income तो होती नहीं फिर आपको वो 14% की FD बेचेंगे या फिर आपको ये बोलने बाले हैं कि आप आकर के trading करो trading से भी income आती है आप कुछ भी करो लेकिन आप use करो friends आपका पैसा है आपको बहुत समझदारी से इसको करना चाहिए आपके सामने क्या-क्या option है MF Central मुझे कोई affiliate marketing में नहीं करता so मैं simple सा आपको मुझे इनसे कोई लेना देना नहीं है मेरा अपना account MF Utility पे है so आप चाहें तो इनसे ले सकते हैं ये आपको service दे देते हैं और एक तरह से आप कह सकते हैं लगभग लगभग सरकारी हो जाता है system ये अपने आप में because KFintech और Camps आपका mutual fund का back office समालता है MF Utility को start mutual fund companies नहीं किया हुआ है या फिर आप यहाँ पे ले सकते हैं company की website से क्या फर्क आता है जब आप free app से किसी से लेते हैं या इन से लेते हैं मान लिजए आपने X app से इसको खरीदा और Y app दूसरा है तो आपने कुछ 5 funds यहाँ खरीदे 4 funds यहाँ पे खरीदे क्या फर्क पड़ेगा जब आपने इन में account खोला तो यह 9 के 9 funds यहाँ पे आपको in total दिखाई देते हैं एक ही जगे पे तो यहाँ पे आपका पैसा manage करना आपके लिए आसान हो जाता है करना क्या पड़ेगा आपको आपको इनके अंदर पहले account open करना है online account open कर सकते हैं या फिर आप इसको open कर सकते हैं जाके offline इनके offices में camps के office में भी जाकर के आप इसको open कर सकते हैं थोड़ी से service मिलने में असुविदा हो सकती है आपको तो आज online का जमाना है आप इसको आराम से use कर सकते हैं और आप थोड़ा सा भी friendly है तो और आपको अगर चेक करना है कि आपका जो अडवाइजर है वो अडवाइजर है या एजेंट है तो simply उससे बोल दिजे कि मुझे सारा पैसा इंडेक्स फंड में या डायरेक्ट में स्विच करना उसके बाद उसका reaction देख लीजेगा automatically आपको पता चल जाएगा अकाउंट open करने के बाद आपको क्या करना है अकाउंट open करने के बाद आपने करना है अगर आपके पास S.I.P. है तो सबसे पहले इस S.I.P. को आप कर दें stop simple आपने S.I.P. का contribution रोक दिया उसके बाद आपने 12 महिने वाला calculation किया एक लाख वाला calculation किया कि गेन कितना है पता चला एक percent बचाने गए और वहां पे आपको tax देना पड़ गया जादा तो उससे बहतर है कि आप थोड़ा संभल करके करें और ये चीज अगर आप detail में सीखन चाहते हैं तो money IQ क्लास में जरूर इसको आप देखें क्योंकि money IQ क्लास में Tuesday से लेके Thursday तक आप detail में जानते हैं कि financial planning आप कैसे करते हैं wealthy आप कैसे बनोगे पैसा अगर कम है तो आप अपने जिम्मेदारियों को किस तरीके से पूरा करें 1000 यूट्यूब वीडियो से अलग-अ mentor से देखने की बजाए आप concrete अपनी financial education को पूरा कर सकते हैं और इसके शुरुवात आप कर सकते हैं money IQ क्लास के साथ में आप चाहें तो अपने financial advisor भी खुद बन सकते हैं बिना formula जाने कोई formula रटने की जरूरत नहीं है मैंने आपके लिए बनाए है unique tools जिनको आप use करके अपन कैसे हो सकते हैं क्योंकि हमें अगर बताया गया कि corpus लेकर के retire हो बहुत बड़ा fund बना लो और retire हो जाओ तो यह सिर्फ इसलिए क्योंकि इनकी दुकाने चलती रहें ताकि उनको brokerage मिलती रहे पूरी जिंदेगी pension plan इसलिए बेचा जाता है ताकि उनको तुरंत commission मिल जाए आ लेकिन इंडिया में कौन से options हैं जिनको आप चुन सकते हैं कौन से options हैं जिसमें पैसा नहीं लगता सिर्फ आपको थोड़ा सा दिमाग use करना पड़ता है थोड़े से efforts लगाने पड़ते हैं मैं mlm की बात नहीं कर रहा कोई mlm से मुझे कोई लेना देना नहीं है आप अपन याद रखें जो भी आपने साइप स्टॉप की है उसको आप डारेक्ट प्लान में फ्रेश साइप स्टार्ट कर दीजिए आउनलाइन आप चाहें तो अमाउंट सेम रखें बहतरी यह है कि आप अपनी प्रोफाइल के हिसाब से मनिया क्यों क्लास में जो कैलकुलेटर मिलत उनसे आप कैलकुलेट कर लें आपको कितने रुपए की S.I.P. करने की जरूरत है आपके गलत इंवेश्मेंट जितने भी उन सब को स्टॉप करें उन सब को पहचान लें अगर आपने इंशूरेंस में इंवेस्ट किया है आप हर महिने या या एरली सेविंग करके इंशू के लिए है और यहां पर अमाउंट आप तै करें अपनी प्रोफाइल के हिसाब से आपको अगर लगता है कि इंवेस्टमेंट इंपॉर्टन्ट है तो नहीं आपके जीवन में जिम्मेदारियां पूरी होना जादा इंपॉर्टन्ट है यह वीडियो आपको कैसे लगी आप मुझे बताईएगा कॉमेंट करके वीडियो को जादा से लाइक और शेयर करें और अपने फैनेशल एडवाइजर बनने के इमेडियेटली पढ़ाई स्टार्ट करिये स्टार्ट लेर्निंग नाउ